हाय दोस्तों, मेरा नाम है निखिल जैन और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है कुछ तो करिए। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं नॉइस का एक प्रोडक्ट, स्मार्ट वॉच है जो मेरा नहीं मेरे फ्रेंड का प्रोडक्ट है। ये वही फ्रेंड है जिसने मुझे वॉच गिफ्ट किया था। अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं किया है तो आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। colorfit pro 2, इसके दो वेरिएंट्स है, तो ये colorfit pro 2 है और इसके अलावा एक और प्रोडक्ट है जो ऑक्सी है इसके आगे, तो कंफ्यूज मत होइएगा। इसका डिटेल Unboxing करूंगा। ऐसे अनबॉक्स हो चुका है बट मैंने वापस मेरे फ्रेंड से मांगा था, उसको गिफ्ट में आया उसके बर्थडे में, तो उसने बोला कि तू अनबॉक्स करके लोगों को बता दे। तो मैं मेरे चैनल पे स्पेशली जस्ट ओवरव्यू और मेरा पॉइंट ऑफ व्यू से रिव्यू देने के लिए मैंने मंगाया है। और आज कुछ टेस्टिंग भी कर रहे हैं माइक्स के साथ, तो आज हम मोबाइल में रिकॉर्डिंग भी कर रहे हैं, तो मोबाइल आसपास आपको दिखेगा। तो वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल हिट कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे हर वीडियो में अपना बॉक्स का कंटेंट पढ़ के बताता हूँ, वैसे इस वीडियो में भी बताऊंगा। फ्रंट में आप देख सकते हैं colorfit pro 2 की ब्रांडिंग दी गई है, वॉच फेसेस दिखाए गए हैं यहाँ पे, और यहाँ पे टोटल करीबन 4 से 5 कलर्स है, आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा। इसका MRP जो है वो 2799 का है और 2999 का भी है, डिपेंड करता है आप कौन सा कलर चूज करते हैं। मैं नीचे दिखा दूंगा रेट्स। यहाँ पे नीचे लिखा गया है India's number 1 wearable watch brands, और MI का अगर आप बैंड लेते हैं उसमें भी इंडियाज नंबर 1 लिखा है, तो अभी समझ नहीं आ रहा है कौन सा नंबर 1 है। और राइट साइड में हमें देखने मिलता है फिटनेस, राइट साइड में लिखा है fitness smart watch. Left side में आप देख सकते हैं लिखा है फिटनेस एवरीडे, हैशटैग दिखाया गया है, यानी आप इधर यूज कर सकते हैं। और नीचे दिया गया है डिजाइन इन इंडिया। और आप बेस में देख सकते हैं इसका MRP हम देख लेते हैं, बाकी सब कंटेंट मैटर नहीं करता है। MRP जो है इसका 4999 है, तो वो आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा, यहाँ पे आपको दिखेगा नहीं। और इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा फर्स्ट लुक, और यहाँ पे एक नोट दिया गया है, तो रोहित शर्मा जी नोट दे रहे हैं we are grateful. और पीछे रजिस्टर फॉर वारंटी है, जो 1 साल की वारंटी आती है इसमें, तो इसको साइड में रख देते हैं। और ये रहा वॉच, मैंने जैसे बताया ये यूज़ हो चुकी है, इसलिए यहाँ पे स्क्रीन गार्ड देखने नहीं मिल रहा है। इसको ऑन कर देते हैं, तो ये जब तक ऑन हो रही है अंदर का कंटेंट देख लेते हैं क्या क्या मिला है साथ में। ये चार्जिंग केबल मिला है इसके साथ जो मैग्नेटिक है, मैं निकाल के दिखा देता हूँ। यूजुअली ऐसा ही आता है। मैंने इसके साथ बोट स्टॉर्म की वॉच अनबॉक्स की थी मेरे चैनल पे, उसमें भी सेम आया था, देख सकते हैं। इसको साइड में रख लेते हैं। और ये है यूज़र मैनुअल, जो कि मैं पूरी पढ़ चुका हूँ। हमारे लिए पेपर मैटर करते हैं क्योंकि बहुत सारी नई चीज़ें इससे ही पता चलती है। तो अभी इसको साइड में रख देते हैं और अपनी वॉच की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, सबसे पहले बात करते हैं बैंड की, तो बैंड काफ़ी अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया गया है। TPU material है या फिर सिलिकॉन बोल सकते हैं। 22 mm का थिकनेस है इसका, जो चेंजेबल है, जो कि काफ़ी अच्छा लगा है। यहाँ पे मैग्नेटिक चार्जर का सपोर्ट दिया गया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं नॉइस के नीचे ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पे लिखा गया है colorfit pro 2 और ऑप्टिकल सेंसर है हार्ट रेट, जो ये है जो ब्लिंक होते रहेगा बीच में आपका मॉनिटर करने के लिए हार्ट रेट सेंसर। IP68 waterproof है, जो 1.30 मीटर्स डीप आप जाएंगे तभी तक यूज हो सकता है, डाइविंग के लिए यूज नहीं होता है। 210 mAh की बैटरी है एंड ब्लूटूथ सपोर्ट जो करता है वो V5.0 का सपोर्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक हुक टाइप दिया गया है, जो यहाँ पे आप जब भी बैंड पहनोगे तो ये एकदम टाइट फिट हो जाएगा और वो बैंड निकलेगा नहीं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। स्क्रीन की बात करें तो 1.3 इंच का डिस्प्ले दिया गया है, जो LCD display है, जो TFT support है, तो ये काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हैं थोड़े ब्रेजल्स दिख रहे होंगे आपको, ये पूरा कंप्लीट स्क्रीन पे नहीं है, बट जितना स्क्रीन है वो पूरा आप टच कर सकते हैं और काफ़ी स्मूथ टच है। तो सबसे अभी मैं बात करता हूँ इसके फीचर्स की, तो स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो 9 डिफरेंट स्पोर्ट्स मोड्स देखने मिलते हैं, उसमें से हम एक टेस्ट करने का कोशिश करेंगे। यहाँ पे हार्ट रेट सेंसर दिया गया है, जो 100% तो नहीं बट 98-99% हार्ट रेट के लिए अच्छा है, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है। और ब्रेथ, यानी आप अगर रिलैक्स होना चाहते हैं तो ये फीचर यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको हेल्प करेगा थोड़ा रिलैक्सेशन के लिए। अलार्म इसमें फीचर तो है बट यहाँ पे आप नहीं सेट कर सकते, आपको मोबाइल एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करके उसमें सेट करना पड़ेगा, तो इसमें यूज़ कर सकते हैं। म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ से, तो आपके मोबाइल से अगर कनेक्टेड रहेगा तो आप प्ले एंड पॉज कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा फीचर है। स्टॉप वॉच का फीचर है जो इसी में आप यूज़ कर सकते हैं, ये एक अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे आपको टाइमर देखने मिलता है जो आप यूज़ कर सकते हैं। सेटिंग्स की बात करें तो डायलर्स की बात किया है, यहाँ पे 6 अलग डायलर्स दिए गए हैं। ये मेरे फ्रेंड का फोटो है। तो एक इसमें नेगेटिव पॉइंट है, जैसे ही मैं इसे ऑन करता हूँ, जो अपना फोन का गैलरी के फोटोज अगर हम यूज करेंगे तो यहाँ पे आ तो जाएगा, प्लेसिंग तो हो जाएगी, बट ये जो फॉर्मेट है कैरेक्टर्स में पीछे, ये 24 आवर्स का हो जाता है, 12 आवर्स का नहीं होता है। ये पता नहीं, थोड़ा अपग्रेडेशन में आ जाए तो अच्छी बात है। नीचे अगर हम स्वाइप करते हैं तो स्टेप काउंट देखने मिलते हैं, और स्वाइप करेंगे तो किलोमीटर्स का बताया गया है और कैलोरीज का बताया गया है, और ये टोटल डेटा एक ही बार में दिखा दिया है। और अगर मैं ऊपर स्क्रॉल करूँ तो आपके मोबाइल में जो नोटिफिकेशंस आएंगे वो यहाँ पे डिस्प्ले होंगे, तो ये अच्छी बात है। और अगर मैं बात करूँ लेफ्ट साइड, अगर मैं स्वाइप करता हूँ तो हार्ट रेट आप कंटिन्यूस मॉनिटर करना चाहते हैं नहीं करना चाहते वो टैप कर सकते हैं। ये ऑफ हो गया, ऑन हो गया। रिस्ट आप जैसे ही मूव करेंगे तो वो आपको फीचर चाहिए कि वो कंटिन्यूस हो नहीं हो, और ये काफ़ी बैटरी सेव करने में हेल्प करता है। ये DND mode है जो आप एक्टिव कर सकते हैं आपके मोबाइल के लिए। और ये फाइंड my phone है, जो अगर आपका फ़ोन आपके डिवाइस से कनेक्टेड रहेगा और आप फ़ोन किधर रख दो बाई चांस तो इससे ढूंढ सकते हैं।
सेम फीचर और यूज़र इंटरफेस जो इसका दिख रहा है वो सेम बोट स्टॉर्म जैसा ही है। मैंने मेरे चैनल पे किया था अनबॉक्स, तो आप चेकआउट कर सकते हैं वो भी। और स्पोर्ट्स रिकॉर्ड्स है, जो स्पोर्ट्स ज़्यादा करते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा है। तो मोबाइल एप्लीकेशन यूज़ करके देख लेते हैं। चलिए, जैसे आप देख सकते हैं कितने फास्ट कनेक्ट हो गया है ये, और इसमें कुछ सेट करना पड़ेगा, ये फटाफट सेटअप कर देता हूँ मैं। तो ये है सबमरी, यहाँ पे आपको देख सकते हैं ये सिंक हो गया है इससे। तो यहाँ पे आपको चैलेंजेस दिखाएगा जो ऑनलाइन है, अपकमिंग ऑनगोइंग इवेंट, उनका कोई अगर चैलेंजेस चल रहा है तो वो दिखा देगा। ये स्टेप काउंट्स है, डिस्टेंस कवर है, कैलोरीज है, और यहाँ पे वही बाइफर्केशन दिया है। स्लीप मॉनिटर अगर करता है, अगर रात को आप बैंड पहन के सोते हो तो ये स्लीप मॉनिटर कर लेगा, बट मैं पहन के सोया नहीं था इसलिए इसने मॉनिटर नहीं किया है। और पूरे दिन में अभी तक हार्ट रेट मॉनिटर करके बता रहा है ये स्टैंडर्ड एवरेज, और डिस्टेंस कितना कवर किया ये बताया। यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ अच्छा किया है कि इनके और प्रोडक्ट्स के बारे में यहाँ पे ही बता दिया है, तो आप यहाँ से अगर बाय करना चाहो तो बाय कर सकते हो। फिर यहाँ पे एक्टिविटीज़ दिखाई गई है, एक्टिविटीज़ मोड में आप सेशन स्टार्ट करके यूज़ कर सकते हो। जैसे आपको बताया 9 स्पोर्ट्स है यहाँ पे, तो योगा है, रनिंग है, तो आप यूज़ कर सकते हैं इसे। वॉच फेसेस जो इसमें है वो करीबन 6 वॉच फेसेस सपोर्ट करता है। आपको चाहिए तो आप यहाँ से और डाउनलोड कर सकते हो और कस्टमाइज यूज़ कर सकते हो। यहाँ सेटिंग्स में जाते हैं तो अभी मैं इस पर टच कर देता हूँ, बता रहा है 81% की बैटरी है और कनेक्टेड डिवाइस दिखा रहा है कि कौन सा है। चेक फॉर अपडेट मैं देख लेता हूँ, अपडेटेड है, यहाँ पे बताएगा अपडेटेड है। और यहाँ पे सारी चीज़ें जो है आपके हिसाब से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो कि आपको क्या ऑन करना है क्या नहीं करना है। Music control third party application भी ये सपोर्ट करता है, तो आप अपने डिवाइस से कंट्रोल कर सकते हो। एक बार इसमें चालू करना पड़ेगा, फिर आप इसमें प्ले पॉज कर सकते हो। ये आप सेट कर सकते हो जो सेडेंट्री अलर्ट होता है, अगर आप काफ़ी टाइम तक बैठे रहोगे तो ये हर थोड़े टाइम में नोटिफिकेशन देगा, अगर आपको चाहिए तो ये काफ़ी अच्छी बात है। DND mode जो है वो बताया गया है, दिन भर आपका हार्ट रेट मॉनिटर करना है नहीं करना है। गूगल फिट का जो अलग एप्लीकेशन आता है वो भी आपको चाहिए नहीं चाहिए, अगर आप स्पोर्ट्स करते हो तो ये काफ़ी अच्छा है। फाइंड my phone का जो इसमें फीचर था पहले इसमें आपको ऑन करना पड़ेगा। विश सेंसर, अगर आप विश मूव करते हो तो आपको वो अवेक चाहिए नहीं चाहिए। जैसे आपको मैंने बताया था अलार्म सेट करना है तो पहले मोबाइल डिवाइस में करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आप अगर अलार्म सेट कर दोगे तो ही इसमें अलार्म दिखेगा और बजेगा। नोटिफिकेशंस में आप ट्राई कीजिए जो आपके लिए नेसेसरी है वही ऑन रखे, क्योंकि लिए बैटरी ऑन एन एवरेज मैंने 2 या 3 एप्लीकेशंस की नोटिफिकेशन चालू रखी थी, मतलब मेरे फ्रेंड ने, तो वो करीबन 7 दिन चली थी मैक्सिमम, और उसने व्हाट्सअप और I guess Instagram ये 2 चीज़ का नोटिफिकेशन ऑन रखा था। अगर मैं ये सारे नोटिफिकेशन ऑन कर दूंगा तो ऑब्वियस है आपकी बैटरी और थोड़े कम टाइम चलेगी। ये सब के यूसेज पे डिपेंड करता है कि बैटरी कितनी चलेगी। कंपनी 10 दिन का बोल रही है बट वो 6 दिन भी चल सकती है अगर आपने ज़्यादा नोटिफिकेशन ऑन किए तो। माई अलार्म और डिवाइस रीस्टार्ट, यही इतना फीचर्स है इसमें और ये सारे चीज़ काफ़ी अच्छे हैं। और इसकी आपको झलक दिखा देता हूँ, चलिए।
ओवरऑल मैं बता देता हूँ, उसके पहले मैं आपको दो पॉइंट्स बता देता हूँ। सबसे पहला, अगर इसमें आप कॉल करते हो और इसमें कॉल नोटिफिकेशन आता है, मतलब मोबाइल में अगर कॉल नोटिफिकेशन आ रहा है तो इसमें आप कैंसिल भी करते हो, उठा तो नहीं सकते ऑब्वियसली, इसमें माइक नहीं है तो वो फीचर अलाउ नहीं करता है, बट अगर आप इसमें से कैंसिल भी करते हो तो फ़ोन में रिंग कंटिन्यूसली बजती रहेगी। ये थोड़ा नेगेटिव पॉइंट है, बट यही फीचर है, थोड़ा अपग्रेड हो जाए तो पता चले। और अगर आप फ़ोन उठा भी लो तो भी इसमें फ़ोन रिंगिंग में ही जाता है। तो ये दो चीज़ें हैं जो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स है, बट इससे कंपैरेटिवली मेरे ख्याल से बोट स्टॉर्म काफ़ी अच्छा है। मैं ट्राई करूंगा, मेरे फ्रेंड ने जो बाय किया था वो अगर मैं मंगा सकूं और इन दोनों का कंपैरिजन वीडियो बना सकूं तो नेक्स्ट वीडियो मैं इनका कंपैरिजन का बना दूंगा। और अगर आपको ये प्रोडक्ट बाय करना है, जो मैं बोल सकता हूँ ले सकते हैं, बट प्राइसिंग कुछ ज़्यादा ही है, इससे सस्ता तो बोट स्टॉर्म है, उसमें एक एड ऑन फीचर है तो वो भी आप बाय कर सकते हैं। दोनों का ही लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इतना ही था इस वाली वीडियो में। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूले, सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल दबाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।